हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम Linear Algebra के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। एस हमें कोई सेट दिया है, उसमें ए टाइप की मैट्रिक्स है और मैट्रिक्स फाइव क्रॉस फाइव की है। दो ही एंट्रीज आ सकती हैं, ज़ीरो या फिर वन। एंड यहाँ पर हमें मैट्रिक्स के बारे में दो बातें बताई गई हैं। पहला देखिए, पहले का मतलब है summation I A I J is equals to one. That means for all, यहाँ पर लिखा है जे और यहाँ पर लिखा है आई। That means कि जो सम होगा of each row, of each row and column, वो किसके बराबर होना चाहिए, वन। तो हमें पता करना है कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स एस में होंगे। फिर से क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए मैट्रिक्स, हमें मैट्रिक्स ए जो है उसमें हमें इतना पता है कि मैट्रिक्स कैसी है, फाइव क्रॉस फाइव की है, दो ही एंट्री, अ, एंट्रीज होंगी, ज़ीरो या फिर वन। और जो सम है of each row, sum of each row वो वन के बराबर है, सम ऑफ ईच कॉलम वो भी वन के बराबर है। Then ये जो मैट्रिक्स हमने बताई, ये मैट्रिक्स किसके अंदर है, एस सेट के अंदर है। और हमसे पूछ रहा है कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे एस में। क्वेश्चन एस के लिए है, ये नहीं है क्वेश्चन कि ए में कितने एलिमेंट्स होंगे। ए में एलिमेंट्स पूछा होता तो directly five into five that is twenty five हम पता कर लेते। क्लियर। अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे मैट इस ए टाइप की मैट्रिक्स की मतलब ये क्या बोलना चाह रही है। हमने ये मैट्रिक्स बनाई, ये मैट्रिक्स फाइव क्रॉस फाइव की है। अब एंट्रीज सिर्फ ज़ीरो और वन हो सकती हैं, तो मैंने यहाँ पर वन एंट्री डाली, तो बाकी की जो four entries, one two three four entries होंगी वो कैसी होंगी, ज़ीरो। ठीक है, अब देखो इस रो का सम कितना बन गया, वन, कॉलम का भी सम कितना बनना चाहिए, वन, तो बाकी सारी यहाँ से भी ज़ीरो करनी पड़ेंगी। ठीक है, थ्री एंड फोर। Then हमने नेक्स्ट एंट्री यहाँ पर वन डाल ली, बाकी हमने यहाँ पर सारी ज़ीरो ज़ीरो कर दिया। अब स-, सम कितना हो गया रो का, वन, कॉलम का भी, इस वाले कॉलम का भी सम वन होना चाहिए, तो बाकी सारी ज़ीरो करेंगे, इसका सम भी आ गया वन। इसी तरीके से हम किसी कहीं कहीं वन एंट्री डाल देंगे, सो that कि जो सम हो जाए सबका वन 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 आ जाए, और आप इधर से भी देखोगे तो भी वन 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 आ जाए। क्लियर है? I hope matrix समझ में आ गई होगी अच्छे से।
तो देखिए अब हम अगर हमें एस का फाइंड करना है तो हमने जो जो मैंने मैट्रिक्स में ये वन प्लेस को यहाँ पर कर दिया, अब यहाँ पर कितनी चॉइसेस हैं, वन यहाँ पर भी हो सकता है, बाकी की जो चार पोजीशन है वहाँ पर भी वन जो है हो सकता है। तो फाइव चॉइसेस हैं टोटल। पहली choice one two three four five. अब अगर वन यहाँ पर हो गया है, नेक्स्ट फर्स्ट रो में अगर वन यहाँ पर हो गया है तो सेकंड रो में वन यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। तो टोटल फोर चॉइस प्रेजेंट है नेक्स्ट रो में। अगर मान लेते हैं कहीं किसी एक प्लेस पर अगर हम उसको प्लेस कर देते हैं, देन यहाँ पर तो हो नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर एक वन है, वरना सम जो है कॉलम का वो वन के बराबर नहीं होगा, यहाँ पर भी नहीं हो सकता। नेक्स्ट रो में तीन केसेस सॉरी तीन पोजीशंस प्रेजेंट हैं जहाँ पर वन को प्लेस किया जा सकता है। अब अगर मान लो यहाँ पे प्लेस करते हो तो ये भी पोजीशन गई, ये भी पोजीशन गई, ये भी। अब नेक्स्ट टू पोजीशंस बची हैं जहाँ पर वन को प्लेस किया जा सकता है। सिमिलरली लास्ट में ये सारी पोजीशंस कैंसिल हो जाएंगी अगर वन को यहाँ पर प्लेस कर रहे हैं, सिर्फ लास्ट में एक ही ऐसी पोजीशन रह जाएगी जहाँ पर वन को प्लेस किया जा सके। तो ये क्या फॉर्म हो रहा है, दिस इज़ फाइव फैक्टोरियल, मतलब टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो एस में होंगे वो होगा five factorial. Now let us move to second question. Let D be non zero n cross n real matrix. D कोई भी एन क्रॉस एन की रियल मैट्रिक्स है और ये जो एन है ये मतलब टू क्रॉस टू से ये मैट्रिक्स स्टार्ट हो सकती है, वन क्रॉस वन की नहीं बनाना हमें, टू क्रॉस थ्रू टू या फिर थ्री क्रॉस थ्री इस टाइप की मैट्रिक्स हो सकती हैं। देन इन फोर रिजल्ट्स में से कौन सा रिजल्ट ट्रू होगा? अब पहले एक ही ये जो हम अभी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं उसमें बस एक ही ऑप्शन करेक्ट निकलेगा, ठीक है। तो मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस जो है इसमें करेक्ट नहीं है। तो अगर हम कोई एक भी ऑप्शन अगर हमें करेक्ट लग रहा है तो बाकियों को देखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि पहला क्वेश्चन कहता है कि अगर डिटर्मिनेंट जो है वो ज़ीरो के बराबर है, ओके, तो ये इम्प्लाई कर रहा है कि रैंक भी ज़ीरो के बराबर होगी। ज़रूरी नहीं है, अगर मान लेते हैं हमने ये कोई मैट्रिक्स ले ली और क्योंकि डिटर्मिनेंट ज़ीरो, अगर इस डी का डिटर्मिनेंट ज़ीरो है दैट मीन्स कि कोई एक आइगन वैल्यू ज़ीरो होगी, ठीक है। तो ये एक मैं कोई ज़ीरो रख देती हूँ यहाँ पर और बाकी सब में हमने कोई डिजिट्स डाल दी, ठीक है। तो आप देखो अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो है तो उसके लिए तो सिर्फ एक ही कंडीशन इनफ है कि एक भी अगर आइगन वैल्यू ज़ीरो हो जाए तो डिटर्मिनेंट ज़ीरो हो जाएगा, बाकी तो पूरी हमें प्रॉपर रैंक मिलेगी। जैसे फोर क्रॉस फोर का था, यहाँ पर ज़ीरो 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 कर लेते हैं लास्ट वाले में, तो रैंक कितनी निकल गई, थ्री निकल गई, बट डिटर्मिनेंट तो क्या है इसका, ज़ीरो आया है, इसकी एक आइगन वैल्यू भी जो है वो क्या है, ज़ीरो है। ये मैं आपको एक केस बता रही हूँ। तो हमने देखा कि डिटर्मिनेंट तो ज़ीरो आ गया बट रैंक थ्री मिल रही है। इस तरीके से काफ़ी सारे केस हैं जो आप एज्यूम कर सकते हो। तो ज़रूरी नहीं है अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो के बराबर हो तो रैंक भी ज़ीरो के बराबर हो। नाउ या फिर आप कोई भी एग्जाम्पल एक एक्लॉन फॉर्म में ले सकते हो, तो वहाँ पर हमें क्या है कि एलिमेंट्स नंबर ऑफ रोज़ मिल जाएंगे। और कितनी बार ऐसे हमने एग्जाम्पल सॉल्व किए हैं जहाँ पर रैंक हमें कुछ मिलती है बट डिटर्मिनेंट ज़ीरो मिलता है, तो काफ़ी सारे एग्जाम्पल से ये ऑप्शन जो है डिस्कार्ड किया जा सकता है। सेकेंड ऑप्शन है कि अगर डिटर्मिनेंट वन के बराबर है, okay, so that imply rank जो है वो वन के बराबर नहीं होगी। ओके, तो डिटर्मिनेंट अगर वन के बराबर है, देखिए अगर डिटर्मिनेंट वन के बराबर था तो that means कि सारी आइगन वैल्यूज़ कैसी होंगी, वन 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 होंगी। क्लियर है? एक एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल हम ट्राई कर रहे हैं और ये चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और फिर रैंक वन के बराबर नहीं होगी। हाँ, ये ठीक हो सकता है कि ज़रूरी नहीं है कि रैंक जो है वन के बराबर हो, ठीक है। अभी हम इसको दोबारा से देखेंगे। थर्ड पे आ जाते हैं, रैंक इस बार वन के बराबर दी हुई है, तो मैं क्या कर रही हूँ, रैंडमली बस जो भी दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंगली एक मैट्रिक्स फॉर्म कर लो। फिर आप देखो कौन कौन से डिस्कार्ड हो सकते हैं। सिर्फ वन के, सॉरी, एक ही रैंक हो सकती है, मतलब बाकी सारे एलिमेंट्स मैंने क्या कर दिए, ज़ीरो। तो इसकी रैंक, इस मैट्रिक्स की रैंक ए बन गई। अब इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा वो नॉन ज़ीरो आएगा, तो आप खुद ही देख सकते हो कि आइगन वैल्यू कुछ ऐसे लोगे आप और ज़ीरो ज़ीरो तो बाकी की आइगन वैल्यूज़ आएंगी ही। एक भी आइगन वैल्यू ज़ीरो हो जाती है तो डिटर्मिनेंट क्या हो जाएगा, ज़ीरो। डिटर्मिनेंट ज़ीरो क्यों हो जाएगा, क्योंकि आइगन वैल्यूज़ का प्रोडक्ट होता है। और इसने कहा कि रैंक सिर्फ एक ही है, that means कि बाकी सारे रोज़ में ज़ीरो ज़ीरो थे। और जब हम ऐसे उसकी आइगन वैल्यूज़ लेंगे तो ज़ीरो तो आएगा, that means कि डिटर्मिनेंट ज़ीरो के बराबर होगा। और ये कह रहा है कि ज़ीरो के बराबर नहीं होगा, तो पहला ऑप्शन रॉन्ग है और सी ऑप्शन भी रॉन्ग है। डी ऑप्शन है कि रैंक जो है डी की वो एन के बराबर है, मतलब जितने क्रॉस की, जितने क्रॉस की मैट्रिक्स है, जितने ऑर्डर की मैट्रिक्स है, उतनी ही टोटल रैंक है उसके पास। तो ठीक है, नंबर ऑफ एलिमेंट जो है रोज़ हैं सारे फिल्ड हैं। दिस इम्प्लाइज दैट डिटर्मिनेंट जो है वो वन के बराबर नहीं होगा। अगर मैं रैंडमली कुछ भी नंबर्स ले लूँ, ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स ले ली, डिटर्मिनेंट मैं क्योंकि मैं चाहती हूँ वन के बराबर ही हो तो आइगन वैल्यूज सारी वन के बराबर कर रही हूँ, बाकी सब में हमने कोई रैंडमली कुछ भी नंबर्स फिल कर दिए सच दैट, ये तो मैं ऐसे ही फिल कर रही हूँ, सच दैट कि आगे रिड्यूस जो है एक्लोन फॉर्म में ज़ीरो ज़ीरो ना बनाए, तो आप देखोगे कि रैंक तो मैं फुल कर सकती हूँ और यहाँ पर वन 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 भी मैं ला सकती हूँ, दैट मीन्स कि डिटर्मिनेंट वन बन सकता है। तो लास्ट वाला ऑप्शन भी रॉन्ग हो गया, दैट मीन्स कि बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। Moving on, next question, let W be the vector space of all real polynomials at most three degree. W कोई vector space है और इसमें एट मोस्ट थ्री डिग्री के पॉलिनोमियल्स आ सकते हैं, like x cube, x square, x one और कोई कांस्टेंट टर्म। तो एट मोस्ट बोला है मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तीन डिग्री के पॉलिनोमियल्स आ सकते हैं। And T is from W to W by, अगर आप पॉलिनोमियल पी जो है वो उस ट्रांसफॉर्मेशन में हम करते हैं लगाते हैं तो उससे हमें आंसर जो मिलेगा वो है पी डैश एक्स, मतलब उस पॉलिनोमियल का डेरिवेटिव मिल रहा है। मेंशन भी है where P dash is the derivative of P. The matrix of T in the basis this considered as column vectors. Okay, तो W में जो vector space है इसमें एटमोस्ट थ्री डिग्री के पॉलिनोमियल्स आ सकते हैं, तो ये x cube, x square, x और वन, ये बेसिस गिवन है, ठीक है। और हमें पता करना है कि कौन सी मैट्रिक्स जो है वो इस ट्रांसफॉर्मेशन के बे, के बेसिस पे फॉर्म होगी और कॉलम वेक्टर्स, ठीक है। तो देखते हैं कि एक एक करके जो ट्रांसफॉर्मेशन हमारी टी है that is P x is equals to P dash x. तो पहला अगर हम लेते हैं तो ये हो जाएगा वन, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो ज़ीरो, एक्स का करेंगे तो वन, फिर एक्स स्क्वायर का करेंगे तो टू एक्स, एक्स क्यूब का करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर। तो जो ये ट्रांसफॉर्मेशन हमें गिवन थी और जो बेसिस गिवन थे उसकी हेल्प से हमने क्या कर लिया, ये इस ऑपरेटर से चेक कर लिया। अब हम linear combination बनाते हैं कि zero zero one two x और थ्री एक्स स्क्वायर का, देन चेक करेंगे कि किस किससे हमें कौन सी मैट्रिक्स जो है फॉर्म हो रही है।
देखिए पहला हमें मिला था ज़ीरो, फिर मिला हमें वन, फिर एक्स स्क्वायर का मिला हमें टू एक्स, थ्री एक्स का मिला हमें थ्री एक्स स्क्वायर। ओके, तो zero one two x three x square is equals to, इन्हीं के लीनियर कॉम्बिनेशंस को हमें बनाना है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो और वन, एक सेकेंड, क्या क्या बेसिस थे, one x x square, one x x square x cube, ये हमें गिवन था। इसी तरीके से बाकी सारे भी। अब ज़ीरो इस तरीके से हमें कोएफिशिएंट्स लेने हैं कि आंसर जो है वो ज़ीरो आए, तो यहाँ पर क्या कर देते हैं, सबका ही ज़ीरो कर देते हैं कोएफिशिएंट, सबका कोएफिशिएंट क्या कर दिया, सॉरी, सबका कोएफिशिएंट हम ज़ीरो कर देते हैं सो that कि आंसर क्या है, ज़ीरो। अब इसको सॉल्व करेंगे, इसको मतलब ये इसका एलसी हो गया, linear combination बना लिया हमने और सारे एलिमेंट्स जो हैं, सारे कोएफिशिएंट्स ज़ीरो हो गए। अब नेक्स्ट वाले केस में हमें आंसर वन चाहिए, तो क्या करते हैं, इस वन पे ही वन कोएफिशिएंट लगा देते हैं, वन इंटू वन वन बन जाएगा, बाकी सारे ज़ीरो कर देते हैं, तो zero into x, zero into x square, zero into x cube plus plus, okay. Now ये वापस से लिख लेते हैं one x x square x cube. अब देखो कोएफिशिएंट किस पे चाहिए, एक्स का कोएफिशिएंट चाहिए, तो हमने टू यहाँ पर कर दिया, इसे टू एक्स मिल जाए, बाकी सारे ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं, plus plus and plus, then फिर से one x x square x cube. अब देखो यहाँ पर थ्री है, मतलब एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट पे है, तो यहाँ पर थ्री कर देते हैं, बाकी सबके कोएफिशिएंट्स को ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं। अब इससे अगर हम मैट्रिक्स बनाना चाहें तो कॉलम वेक्टर में लिखते हैं, क्योंकि देखो पहला क्या आया है ज़ीरो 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 ज़ीरो, तो ये आ जाएगा zero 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 zero. Next one is one, बाकी ज़ीरो, तो वन बाकी सारे ज़ीरो, फिर ज़ीरो टू ज़ीरो ज़ीरो, फिर zero zero three zero, zero zero three zero, तो ये करेक्ट है। सा-, बाकी सारी एंट्री ज़ीरो होनी चाहिए, यहाँ पर वन टू थ्री आना चाहिए। तो देख लेते हैं हम, वन टू थ्री इधर आ रहा है रॉन्ग, यहाँ पर आ रहा है वन टू थ्री, ये वाला भी रॉन्ग, वन टू थ्री इधर आ रहा है तो ये वाला करेक्ट, ये सीधा आ रहा है, ये वाला रॉन्ग।
Next question is the determinant of the matrix this is. अब देखो इस ये जो मैट्रिक्स है इसकी जो खास बात है वो मैंने मार्क भी कर रखा है था पहले ही पेंसिल से। देखो यहाँ पर जो इसकी ये वाली डायगोनल एंट्रीज़ हैं वो सारी वन वन है, और इस तरीके से अगर हम देखें तो डायगोनली क्या क्या एलिमेंट्स आ रहे हैं, टू, मतलब ये आपके पास टू हैं सारे एलिमेंट और यहाँ पर ये सारे एलिमेंट्स वन है। तो इस टाइप की मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, that is alpha square minus beta square to the whole power n by, इसको यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट नहीं करते, एन बाय टू, ठीक है। जहाँ पर आप एक वैल्यू को यहाँ जो डायगोनल पे है उसको अल्फ़ा मान सकते हो और एक वैल्यू को बीटा मान सकते हो। एन जो है वो आपका जिस भी मैट्रिक्स, जिस भी ऑर्डर की मैट्रिक्स होगी वो आपको बताएगी। तो देखो one two three four five six, तो ये सिक्स क्रॉस सिक्स की मैट्रिक्स है और वैल्यू पुट करेंगे हम इसमें, अल्फ़ा की वैल्यू वन का स्क्वायर वन, बीटा की वैल्यू टू, टू का स्क्वायर यहाँ पे फोर, यहाँ पर आ जाएगा six by two, that is minus three to the whole power three, that is minus twenty seven. This is the correct option. Okay, now अगर मान लीजिए जैसे कि इसको हमने काउंट किया था one two three four five six, मान लेते हैं ये स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ही है, मान लेते हैं कि ऑड ऑर्डर की आपको मैट्रिक्स मिलती है, like five cross five, three cross three type की मैट्रिक्स आपको मिलती है। तो यहाँ पर ये जो हमने लगाया है ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है। ओके, मतलब आप जब टू को डिवाइड करोगे, टू से डिवाइड करोगे ऑड नंबर को तो पॉइंट में समथिंग मिलेगा। हम इसका हमें ग्रेटेस्ट इंटीजर हम निकाल के फिर वैल्यू को सॉल्व करते हैं। Moving on, suppose the matrix A is equals to this has a certain complex number lambda as an eigenvalue. Which of the following numbers must also be an eigenvalue of A? तो मैट्रिक्स हमें गिवन है और ये बोल रहा है कि लैम्डा इसकी एक आइगन वैल्यू है, लैम्डा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। अब हमें बताना है कि इन सब में से कौन सी फिर इसकी आइगन वैल्यू हो सकती है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि इस मैट्रिक्स का जो सम है रोज़ का वो क्या बन रहा है, या फिर कॉलम्स का जो सम है वो क्या बन रहा है। उससे भी हमें काफ़ी बार हेल्प मिल जाती है। जैसे कि अगर फर्स्ट का चेक करें तो ये फोर्टी है, this is twenty nine and minus eleven, तो zero and four minus nine minus forty, इन दोनों का सम बन रहा है फोर्टी ए, आंसर आ गया ज़ीरो।
अगर इसको और इसको लें तो ये आ जाएगा minus thirty plus thirty is equals to zero. Now इन दोनों को ऐड करें तो fifty minus fifty is equals to zero. तो आप देख रहे हो कि जो रो है उन सब का सम जो है वो ज़ीरो बन रहा है। अगर रोज़ का सम ना बने तो एक बार आप कॉलम का भी चेक कर सकते हो। और जब भी इस टाइप की मैट्रिक्स, इस टाइप के क्वेश्चंस आएँ या फिर मैट्रिक्स मिले, आइगन वैल्यूज से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, तो उसमें हम एक बार सम जो है वो ज़रूर चेक करेंगे। तो देखिए इसकी एक आइगन वैल्यू, क्योंकि थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है तो इसकी एक आइगन वैल्यू तो ज़ीरो होगी, ठीक है। थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स में एक मैट्रिक्स आपकी एक आइगन वैल्यू, तीन आइगन वैल्यूज़ आपको मिलेंगी, जिसमें से एक आइगन वैल्यू ज़ीरो होगी। जो भी आपको सम करके मिलता है ना, वो हमेशा उसकी एक आइगन वैल्यू होती है। अब ये नहीं कि तीन बार ज़ीरो मिल गया तो हमें तीनों ही इसकी आइगन वैल्यूज़ है, नहीं, सम तो बराबर ही मिलेगा तीनों का, तभी वो एक जो वैल्यू आई है, सम आया है, वो उसकी एक आइगन वैल्यू हो जाएगा। नाउ दूसरा तो ये कह रहा है कि लैम्डा इसकी एक आइगन वैल्यू है, ठीक है, और यहाँ पर हम ट्रेस निकाल लेते हैं। तो ट्रेस क्या होता है? ट्रेस होता है हमारे पास किसी भी मैट्रिक्स का, या तो वो सम हो जाए किसका, आइगन वैल्यूज़ का, या फिर वो डायगोनल एलिमेंट्स का सम हो जाए, ठीक है। हमने ट्रेस जो अभी तक हम जानते थे वो ये था कि डिटर्मिनेंट का, सॉरी, आइगन वैल्यूज़ का जब हम प्रोडक्ट करते हैं तो वो डिटर्मिनेंट फॉर्म होता है, और जब सम कर देते हैं उनका तो ट्रेस फॉर्म होता है, करेक्ट है ये भी। एंड अगर आप डायगोनल के एलिमेंट्स का भी सम करते हो तो वो भी ट्रेस ही होता है, ठीक है, दोनों चीज़ें ट्रेस कहलाती हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो forty plus thirty minus fifty, ये आपके पास हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी, तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये आपका जो सम है ट्रेस का वो आ रहा है ट्वेंटी। तो ज़ीरो है, सम करोगे ज़ीरो तो ये हट जाएगा। मान लेते हैं कि ये हमारे पास कोई लैम्डा टू आपका दूसरा आइगन वैल्यू है, तो हमें इसने पूछा, वही पूछा कि अगला आइगन वैल्यू कौन सा होगा, तो lambda two is equals to twenty minus lambda will be our third eigen value, तो ये हो जाएगा twenty minus lambda. C option is correct. Next question, let A be three cross three matrix with real entries such as determinant of A is equals to six, trace भी पता है zero, determinant of A plus I is equals to zero, where I denote the three cross three identity matrix. तो आइगन वैल्यू ऑफ ए हमें बतानी है, मैट्रिक्स जो है वो थ्री क्रॉस थ्री की है, तो हम A B C, A B C इसकी आइगन वैल्यूज़ मान लेते हैं।
A B C eigen values है ए की। तो डिटर्मिनेंट सिक्स के बराबर है दैट मीन्स कि ए बी सी का प्रोडक्ट करेंगे सिक्स के बराबर आ जाएगा। ट्रेस ज़ीरो के बराबर है तो अगर हम इनका सम करेंगे तो ज़ीरो के बराबर आ जाएगा। और determinant of A plus I zero के बराबर है। वैसे तो इतने से ही हो जाएगा कि बाकी के जो ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं ना तो आप ये चेक कर लो कि किस, किन तीनों को मल्टीप्लाई करने से सिक्स आंसर आ रहा है और किन तीनों को ऐड करने से ज़ीरो आंसर आ रहा है। तो ठीक है तो प्रोडक्ट शुड बी सिक्स और sum should be zero. Three two ज़ा सिक्स, ये हो जाएगा माइनस का सिक्स, तो माइनस का सिक्स आ रहा है प्रोडक्ट तो रॉन्ग। ये हो जाएगा आपका थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस सिक्स प्लस का सिक्स आ रहा है, ये तो करेक्ट है। सम और देख लेते हैं, ये हो जाएगा आपके पास minus two plus sorry minus one plus two, ये हो जाएगा minus one minus minus four आ रहा है, तो ये सेकेंड भी रॉन्ग हो गया। थर्ड देख लेते हैं, ये हो जाएगा आपके पास माइनस सिक्स प्रोडक्ट, ठीक है, ओके नहीं नहीं सिक्स आना चाहिए ना, तो सी ऑप्शन रॉन्ग। नाउ ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा six minus six into one, ये हो जाएगा पॉजिटिव का सिक्स, ये ठीक है। सम चेक कर लेते हैं, थ्री में से टू गया वन, पॉजिटिव वन माइनस हाँ ये ये आपका दोनों सेटिस्फाई कर रहा है, तो लास्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया। Determinant of A plus I, ये भी देख लो एक बार कि जो डिटर्मिनेंट ए प्लस आई, वैसे इसकी हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अगर मान लीजिए A B C, A B और सी हमने आइगन वैल्यूज़ मानी है ए की, ठीक है, आप इसकी आइगन वैल्यूज़ बताना चाहते हो तो आइडेंटिटी की आइगन वैल्यूज़ हमेशा वन होती हैं, तो प्लस वन प्लस वन, ये इसकी पहली आइगन वैल्यू, दूसरी आइगन वैल्यू, तीसरी eigen value, A plus I की ये तीन आइगन वैल्यूज़ हो गई। और यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है कि determinant of this is equals to zero, मतलब इन तीन आइगन वैल्यूज़ का जब आप प्रोडक्ट करोगे, मतलब A plus one, B plus one और C plus one is equals to zero, तो ये आपके पास तीन इक्वेशंस पता लग गई। ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन, ये तीसरी इक्वेशन, क्योंकि तीन ए बी सी में हमें तीन की एंट्रीज फाउंड करनी थी, फाइंड करनी थी, इस वजह से हमें तीन इक्वेशंस मिल गई। तो यहाँ से भी हम फाइंड कर सकते हैं आई थिंक, बट बेटर यही था इसको पूरा सॉल्व करके हम ए बी सी की वैल्यूज़ को निकालेंगे, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। यहीं से डायरेक्टली चेक कर लेते हैं कि कौन कौन सी आइगन वैल्यूज़ इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही हैं, क्योंकि तीन इक्वेशंस को सॉल्व करने में थोड़ा टाइम लगेगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, let A be N cross N की रियल मैट्रिक्स है, then which is the following is correct. ये तो डायरेक्टली क्वेश्चन हमारा आ गया, थ्योरेटिकल क्वेश्चन कि जो रैंक होता है वो A plus B is equals to rank of linearity की कंडीशन रैंक जो है वो फॉलो नहीं करता कि आप उसको अलग अलग करके लिख सको। Then then rank of A plus B is less than is equals to rank of A, इसमें भी एक ही ऑप्शन करेक्ट होगा। Then mini और ए प्लस बी निकाल रहे हो तो मिनिमम, देखिए ये वाला जो है ना फर्स्ट वाला रॉन्ग है क्योंकि लीनियरिटी की कंडीशन फॉलो नहीं होती, हम ऐसे अलग अलग कर कर नहीं फाइंड कर सकते। दूसरा ये जो इसने मिनिमम ऑफ रैंक ए और रैंक बी पूछा है, ये ए प्लस बी का नहीं होता, ये ए इंटू बी का होता है। तो ये जो है क्वेश्चंस मैक्सिमम तो खैर लिया ही नहीं जाता, रैंक मिनिमम ही लेते हैं। ये तो स्टेटमेंट ही रॉन्ग है और ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है अगर ये ए इंटू बी का पूछता तो ये बी वाला करेक्ट है कि अगर आपको रैंक निकालनी हो दो मैट्रिक्स के सम की तो वो less than is equals to होती है रैंक ए प्लस बी। ठीक है, इसको आप एज it is याद कर सकते हो इस रिजल्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन is, ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है कि एफ एक्स जो है वो कोई मिनिमल पॉलिनोमियल है इस फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स का, minimal polynomial, then the rank of four cross four matrix F of A is. अब इस मैट्रिक्स का रैंक नहीं पूछा, ए का रैंक नहीं पूछा गया, हमें एफ ऑफ ए का रैंक पूछा गया है। तो एफ ऑफ एक्स यहाँ पर क्या था, मिनिमल पॉलिनोमियल था। ठीक है, तो जब आप इस एक्स में इस ए मैट्रिक्स को पुट करोगे तो आंसर आ जाएगा आपके पास ज़ीरो, क्योंकि जो हमारा जो मिनिमल पॉलिनोमियल है वो सेटिस्फाई, जो मैट्रिक्स है वो अपने मिनिमल पॉलिनोमियल को की जो मिनिमल पॉलिनोमियल जो है उसको सेटिस्फाई करती है। सेटिस्फाई करने का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए बहुत ही सिंपल वर्ड्स में ये हमारे पास कोई कर्व है, अगर इस पे जितने भी पॉइंट्स हैं ए बी सी या फिर एक्स वाई जेड, वो इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। मतलब जब आप इन वे, इन वैल्यूज़ को इसकी इक्वेशन में पुट करोगे तो आंसर किसके बराबर आएगा, ज़ीरो के बराबर आएगा। तो मैट्रिक्स जो है अपनी मिनिमल पॉलिनोमियल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है। That means कि जब एक्स की जगह पर हम ए पुट करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, zero. Next question, let A B C be positive real numbers such that B square plus C square is less than A और A is less than one है। तो consider the three cross three matrix A is equals to, इसमें जो आइगन वैल्यूज़ हैं ए की वो या नेगेटिव होंगी या फिर eigen values of A positive होंगी या फिर positive as well as negative होंगी या फिर eigen values of A can be non real complex numbers. तो कॉम्प्लेक्स ये डी तो स्ट्रेट अवे रॉन्ग है क्योंकि ये ए बी सी कोई पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं, ये सारे पॉजिटिव आपके पास रियल नंबर्स हैं, ज़ीरो वन तो होता ही है खैर, तो कॉम्प्लेक्स तो वैसे भी नहीं आएगा। आइगन वैल्यूज़ फाइंड करनी है बेसिकली हमें, तो जो कंडीशन दी हुई है उसका काफ़ी यूज़ है इसमें।
अदरवाइज तो फाइंड ही नहीं हो सकता था। अब देखिए इसको हम अगर इसका हम डिटर्मिनेंट ओपन करें, क्योंकि डिटर्मिनेंट जो है वो आइगन वैल्यूज़ से एसोसिएटेड है, तो एक बार इस मैट्रिक्स को सॉल्व करते हैं। A is equals to 1 B C B A 0 C 0 1। देखिए अगर ये सिर्फ वन क्रॉस वन की होती, that means one cross one की होती, सिर्फ इसमें वन ही एलिमेंट होता है ये वाला, which is greater than zero. अगर ए टू क्रॉस टू की बात करें, मतलब यहाँ तक one B B and A, that means A minus का B square, determinant, determinant of this matrix is equals to A minus का बी स्क्वायर। ओके, ऐसी कोई कंडीशन हमें गिवन है। अगर हम इधर से निकालें, C square is greater than A minus का बी स्क्वायर हो जाएगा। जब बी स्क्वायर को इधर शिफ्ट करेंगे तो ये बड़ा आ रहा है और ये कोई आपके पास पॉजिटिव ही नंबर होगा क्योंकि सी का स्क्वायर हो रखा है, ठीक है। That means this is greater than zero. Now इसका निकालेंगे जब हम determinant, so this will be one A minus B, तो ये हट गया, बी आ जाएगा यहाँ पर, प्लस का सी, ये हट गया, एंड यहाँ पर आ जाएगा माइनस ए सी, इससे मल्टीप्लाई होगा ना, और B into zero zero, okay, तो माइनस ए सी सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा A minus B square minus A C square. Okay, अब देखिए यहाँ पर ए माइनस बी स्क्वायर किससे बड़ा है, सी स्क्वायर से, तो this is greater than C square minus का ए सी स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि ये जो पोर्शन है वो सी स्क्वायर से बड़ा है, तो ऐसे भी लिख सकते हैं। Now this is greater than C square को कॉमन ले लिया, ये बचेगा वन माइनस का ए। अब यहाँ पर एक और चीज़ हमें गिवन है कि वन जो है वो बड़ा है ए से, यहाँ पर वन जो है वो ए से बड़ा है, ये वाली क्वालिटी, ये जो नंबर है वो बड़ा है, that means कि ये कितना, ये पॉजिटिव ही आ जाएगा फिर तो, क्योंकि हम बड़े में से छोटे को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, सी स्क्वायर तो वैसे भी पॉजिटिव है। That means कि जो डिटर्मिनेंट है जो डिटर्मिनेंट है वो कैसा आ रहा है ए का, पॉजिटिव, ठीक है। हमने ये क्वेश्चन आपका हो सकता है कि हमने पहले वन क्रॉस वन क्यों निकाला, टू क्रॉस टू क्यों निकाला, थ्री क्रॉस थ्री क्यों निकाला। अब आप देखिए, अगर हम सिर्फ three cross three determinant of three cross three check करते और वो हमारा कैसा आया, पॉजिटिव आया, that means कि हम ये कह रहे हैं कि जो आइगन वैल्यूज़ होंगी, ठीक है, उनका प्रोडक्ट पॉजिटिव आएगा। पर ज़रूरी नहीं है, हो सकता है कि दो आपके नेगेटिव हो जाएं जो जिनका नेगेटिव कैंसिल होकर फिर आंसर पॉजिटिव बन रहा हो, ऐसा भी केस हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चंस में डिटर्मिनेंट की बात नहीं पूछी गई, आइगन वैल्यूज़ की बात पूछी गई है। तो आइगन वैल्यूज़ के प्रोडक्ट से ही हमें डिटर्मिनेंट फाइंड मिलता है, तो वो पॉजिटिव है। That means कि किसी दो आइगन वैल्यूज़ का, अ, कोई दो आइगन वैल्यूज़ नेगेटिव भी तो हो सकती हैं, थर्ड वाली पॉजिटिव हो सो दैट वो कैंसिल होकर पॉजिटिव बनी हो, ठीक है। तो ऐस, ऐसा केस तो नहीं है। ये चीज़ चेक करने के लिए हमने पहले इसी मैट्रिक्स के वन क्रॉस वन को सॉल्व किया, फिर टू क्रॉस टू को सॉल्व किया कि इससे हमें सारे आइगन वैल्यूज़ का पता लग जाए। जब आप इतना सॉल्व करके देख रहे हो उसका वन क्रॉस वन, आपको आइगन वैल्यूज़ पॉजिटिव मिल रही हैं, दो आपने चेक किया तो भी आपको पॉजिटिव मिल रही है, तीन आपने चेक किया तो भी आपको पॉजिटिव मिल रही है, that means कि साइगन, सारी आइगन वैल्यूज़ ही आपको फिर पॉजिटिव मिलेंगी। तो इसका बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है कि ए की जितनी भी आइगन वैल्यूज़ हैं वो पॉजिटिव रियल नंबर्स होंगी, rest all are wrong. Next question, let, uh, J denotes 101 cross 101 matrix with all the entries equal to 1. कि ये को, uh, कोई मैट्रिक्स है 1 1 1 और टिल 1, इसी तरीके से 1 है, सारी एंट्रीज 1 1 1 1 1 है और ये 101 क्रॉस 101 की मैट्रिक्स है। Okay, let I denotes the identity matrix of 101, the determinant of J minus A I निकालना है। ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। अब देखिए, मैंने लास्ट टाइम, अ, एक वीडियो अपलोड की थी Linear Algebra से रिलेटेड था, तो मैंने उसमें इस मैट्रिक्स, इस टाइप की मैट्रिक्स के बारे में आप लोगों को बताया था, इवन सॉल्व किया था पूरा, जैसे कि चीज़ आपको क्लियर हो जाए तो आप लोग वो एक बार वीडियो देख सकते हैं, CSIR Net की ही, अ, में ही मिल जाएगी प्लेलिस्ट में। और आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, लिंक मैं आप लोगों को दे दूँगी। तो मैंने उसमें बताया क्या था कि जैसे मान लीजिए आपके पास टू क्रॉस टू की कोई मैट्रिक्स है और उसकी सारी एंट्रीज वन है, तो जो उसकी आइगन वैल्यूज़ होती हैं, देखिए जे माइनस आई की हमें आइगन वैल्यूज़ चाहिए, ओके, आई की हमें पता है आइडेंटिटी, आइडेंटिटी मैट्रिक्स में सारी आइगन वैल्यूज़ जो होती हैं वो वन के बराबर होती हैं। जे की अगर हमें मिल जाए तो जे माइनस आई की बहुत ही ईजिली निकाला जा सकता है। तो इसकी, इसके लिए हम ये रिजल्ट जो है यूज़ कर रहे हैं। तो टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है, that means कि दो ही आइगन वैल्यूज़ होंगी, क्योंकि टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है। तो देखिए एक आइगन वैल्यूज़ जो होती है वो तो उसकी क्रॉस उसके ऑर्डर की ही हो जाती है। लाइक ये टू क्रॉस टू का है तो एक आइगन वैल्यू टू हो जाएगी, बाकी की सारी जो आइगन वैल्यूज़ होंगी वो ज़ीरो हो जाएंगी, ठीक है। इसी तरीके से बट सारी एंट्रीज वन होनी चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट हमने ले लिया थ्री क्रॉस थ्री। अब इसमें जो आइगन वैल्यूज़ है वो तीन आइगन वैल्यूज़ हमें मिलेंगी। तो पहले तो उसके ऑर्डर के बराबर हो जाएगी थ्री, रेस्ट सारी ज़ीरो ज़ीरो। इसी तरीके से अगर आप फोर क्रॉस फोर की ले लेते हो, यहाँ पर भी वन वन वन, यहाँ पर भी वन, तो एक तो आपकी हो जाएगी यहाँ पर फोर, रेस्ट अब तीन बार ज़ीरो मिल जाएगा। अगर इसी तरीके से हम वन हंड्रेड वन इंटू में वन हंड्रेड वन की ले रहे हैं, that means एक तो आइगन वैल्यू वन हंड्रेड वन मिल गई और हमें हंड्रेड टाइम्स हंड्रेड बाकी की जो आइगन वैल्यूज़ हैं वो सारी क्या मिलेंगी, ज़ीरो। मतलब ये सारे ज़ीरोज़ जो हैं आपको हंड्रेड टाइम्स मिले हैं और एक आइगन वैल्यू है वन हंड्रेड एंड वन। तो ये होता है कि एक तो ऑर्डर जो होता है उसके बराबर ही मिल जाती है, बाकी सारी ज़ीरो मिलती हैं। तो अब जे माइनस आई फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि पहला तो हमारा हो गया वन हंड्रेड वन, बाकी सारी zero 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 zero, और माइनस करना है फिर minus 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 one, बाकी सब पे वन सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो ये कितना है टोटल हंड्रेड टाइम्स है, इसका आंसर तो हंड्रेड आ जाएगा, बाकी सबका आंसर आएगा हमारे पास माइनस वन, ठीक है। और इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करना है, मतलब इसकी सारी आइगन वैल्यूज़ का प्रोडक्ट करना है हमें। तो हंड्रेड इंटू वन कितना आ गया, हंड्रेड आ गया, ठीक है। तो ये करेक्ट हो गया। अब ये जो नेगेटिव वन चल रहा है ये कितने टाइम है, इवन टाइम्स है ना, हंड्रेड टाइम्स इवन टाइम्स है, तो आपका ये वन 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 जो है सारा कैंसिल हो जाएगा। तो अगर कोई माइनस हंड्रेड का होता तो उसमें भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हंड्रेड तो इसके आएगा ही डिटर्मिनेंट, बाकी सारे जो आपके हंड्रेड टाइम्स माइनस वन आ रहे हैं उसका जो नेगेटिव साइन है वो आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो D is correct. Next question is, let A be five cross five matrix with real entries such that sum of the entries in each row of A is one, then the sum of all the entries in A cube is, okay. So A हमारे पास कोई मैट्रिक्स है कितने की, फाइव क्रॉस फाइव की, और ये बोल रहा है कि जो सम है ना इन इसकी एंट्रीज़ का हर एक रो में वो वन के बराबर, मतलब पहली रो को हमने ऐड किया वन आ गया, दूसरी रो को ऐड किया फिर वन आ गया, तीसरी रो को ऐड किया वन आ गया, फिर so on one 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 आ गया, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स तो थी ए, हमें चाहिए अब ए क्यूब के लिए। तो हम क्या करते हैं कि जो सम आया था ना उसी पर हम क्यूब लगा देते हैं। तो इस पे भी क्यूब आ जाएगा, इस पे भी क्यूब आ जाएगा, इस पे भी क्यूब, इस पे भी क्यूब।
फाइव क्रॉस फाइव की मैट्रिक्स तो तब भी रहेगी जब आप ए क्यूब मैट्रिक्स निकाल रहे हो। जस्ट हमें क्या करना है, जो सम आपको मिला है ना एंट्रीज को ऐड करने पे, उसका क्यूब कर देंगे। तो वन का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा, वापस से वन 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 आ जाएगा। तो अब अगर ये पूछा होता कि सम क्या होगा उसके हर एक ईच रो का, तो वो वन ही होता। बट क्यों के ये पूछ रहा है कि sum of all the entries. Question देखिए, क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है, इसमें तो बताया गया कि रो का सम है, इसमें पूछ क्या रहा है कि हर एक एंट्री का सम क्या होगा। तो हमें रो वाइज तो पता लग गया क्यूब कर करके, और इन सबको ऐड कर देंगे फाइव टाइम, क्योंकि फाइव क्रॉस फाइव की है तो one two three four five, तो कितना आ जाएगा टोटल आ गया सम फाइव। क्योंकि इन सब का को ऐड किया वन आया, इनको ऐड किया वन आया, इनको ऐड किया वन, तो टोटल कितना आ जाएगा इसी तरीके से फाइव आ जाएगा। तो I hope आपको क्वेश्चन में डिफरेंस समझ में आया। अगर ये पूछता कि sum of entries in each row in A cube, तो आंसर वन होता। अब क्योंकि ये पूछ रहा है कि सम क्या होगा, तो उन सबको ऐड कर दिया, फाइव आ जाएगा। Next question, the determinant of the n cross n permutation matrix is this. अब आप देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन हमने किया था। इस, इस वाले डायगोनल पे देखिए तो सारी एंट्रीज वन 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 के बराबर हैं, बाकी सारी एंट्रीज इस मैट्रिक्स में ज़ीरो दी हुई हैं। That means कि हमें इससे मतलब था ये कैसी मिल गई, ये हमें सारी ज़ीरो मिल गई, तो ये एक ऐसी फॉर्म, ये ऐसी फॉर्म बन रही है। तो alpha square minus beta square और to the whole power n by two, greatest integer of this. Okay, alpha की वैल्यू ज़ीरो, बीटा की value one, so this will be minus one हो जाएगा, बीटा का स्क्वायर या माइनस वन, पावर ये हो जाएगा आपके पास n by two. Option B is correct. Next question, the determinant of this is equals to, ये तो आपने भी काफ़ी बार सॉल्व किया होगा, वेंडरमोंड मैट्रिक्स। इस मैट्रिक्स को मैंने इसकी वीडियो भी अपलोड कर रखी है, इवन थ्री क्रॉस थ्री की भी मैंने आप लोगों को बताई थी, वो भी आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप बोलोगे तो मैं कमेंट सेक्शन में आप लोगों को लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। ओके, तो ये लास्ट सेकंड क्वेश्चन है। तो मैट्रिक्स की अगर फॉर्मेशन जो है वो कुछ इस टाइप से हुई है, तो सारी एंट्रीज पहले कॉलम में वन हो, फिर नेक्स्ट कॉलम में आपके पास कोई भी तीन एंट्रीज हो, उसके नेक्स्ट कॉलम में उन्हीं एंट्रीज का फिर स्क्वायर हो। अगर आप फोर, क्या नाम है, one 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 cross four cross four की बात कर रहे हो या फिर आगे एक और कॉलम ऐड करने की बात कर रहे हो तो उसका क्यूब हो जाएगा।
Then to the power four, to the power four, five, इस तरीके से होता है। तो डिटर्मिनेंट फाइंड करने, करने के लिए इस टाइप की मैट्रिक्स का डायरेक्ट रिजल्ट हमारे पास होता है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया one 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 X Y Z X square Y square Z square is equals to, इसको इससे सब्ट्रैक्ट, इसको इससे सब्ट्रैक्शन करना है, फिर इसको इससे। तो पहला क्या हो गया, देखिए एक्स वाई जेड था, तो पहला हो जाएगा जेड माइनस वाई, फिर जेड माइनस एक्स, फिर वाई माइनस का एक्स। मैंने प्रॉपर तरीके से बता रखा है उस वीडियो में, तो आप लोग वो देख सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास डायरेक्टली रिजल्ट मिल जाता है। बट अभी प्रॉब्लम क्या है इस मैट्रिक्स में कि ये फॉर्म जो है वो उस टाइप की नहीं है, तो हमें थोड़ा सी और रो ऑपरेशन, कॉलम ऑपरेशंस वगैरह लगाकर इसको उस टाइप का बनाना पड़ेगा। तो अगर हम इन दोनों मैट्रिक्स को आपस में सब्ट्रैक्ट कर दें, मतलब row three sorry column three minus column two, तो ये जो, अ, है इसमें वन एक्स वन वाई ये कैंसिल हो जाएँगे, सिर्फ ये बच जाएगा जो कि हमें चाहिए था। फिर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दे, row column two minus column one, पहला तो हमने row column three minus column two लगाया था, फिर क्या हो जाएगा ये माइनस वो सॉरी ये जो वन है वो कैंसिल हो जाएगा, कॉलम ओके हाँ ठीक है। और यहाँ पे चेंजमेंट हम कॉलम थ्री में कर रहे हैं, इसमें कॉलम टू में चेंजमेंट कर रहे हैं, तो क्या फॉर्मेशन हो जाएगी इसकी, वन ये हो जाएगा आपके पास वन वन वन, ये एक्स वाई जेड, फिर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर। तो डायरेक्टली रिजल्ट आ गया हमारे पास, सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। Z minus Y Z minus, ये पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, बाकी सारे तो रॉन्ग है। Z minus Y okay, Z minus X Y minus X, first A option is correct. Moving on, last question 26th, the row space of a 20 into 20 cross 50 matrix A has dimension 13. What is the dimension of, of the space of solution? मतलब solution space का dimension पूछा है of A x is equals to 0. Okay, तो हमसे पूछा गया है कि solution space का dimension क्या होगा, solution space. Okay, we know that जो solution space होता है, solution space is nullity of that matrix, nullity of A के बराबर होता है, ठीक है। Solution of space is nullity of that matrix. So by Sylvester law we know that dimension Is equals to rank plus nullity. ये कुछ रिजल्ट्स हैं हमारे पास जिसका इस्तेमाल करके हम निकालने वाले हैं। ये पहला, ये दूसरा। Then one more thing, we know that कि जो डायमेंशन होता है, चाहे हम रो स्पेस का निकालें या फिर कॉलम स्पेस का हम निकालें डायमेंशन, ये दोनों किसके बराबर होते हैं? ये रैंक के बराबर होते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमें ये चीज़ तो गिवन है, जो रो स्पेस है इस मैट्रिक्स का वो किसके बराबर है? थर्टीन के बराबर। तो रो स्पेस गिवन है, चाहे रो स्पेस गिवन होता है या कॉलम स्पेस, वो रैंक के बराबर होता है और क्वेश्चन में गिवन है वो थर्टीन के बराबर है। दैट मीन्स कि इन ये तो हमें फाइंड करना है नलिटी, क्योंकि सॉल्यूशन स्पेस पूछा वो नलिटी के नलिटी होती है एक ही, ये तो हमें फाइंड करना है। रैंक हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है कि वो थर्टीन है। डायमेंशन, डायमेंशन आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि उस मैट्रिक्स की डायमेंशन कितनी है। तो ये ट्वेंटी इन क्रॉस फिफ्टी की है, तो हमें कित क्या लेना होता है, नंबर ऑफ कॉलम्स जो है वो हमें डायमेंशन बताती है। तो ये आ जाएगा आपके पास फिफ्टी। ओके, इसको इधर शिफ्ट कर दो, fifty minus thirty is equals to nullity of solution space, that is fifty minus thirteen is equals to thirty seven. D option correct है। और अगर मान लीजिए इस तरीके से गिवन होता ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी, ये ट्रांसफॉर्मेशन के वे से गिवन होता तो कुछ इस तरीके से लिखा होता, that this to the power dimension fifty to dimension twenty, तो हम फिर वो डोमेन का ले लेते फिफ्टी। ठीक है, लेना हमें यही है नंबर ऑफ़ कॉलम्स। इस अगर ऐसे गिवन हो मैट्रिक्स के ऑर्डर में तो आप ये नंबर ऑफ़ कॉलम ले लीजिए, ट्रांसफॉर्मेशन के फॉर्म में गिवन हो तो हम डोमेन का जो डायमेंशन है वो ले लेंगे। आई होप जितने भी क्वेश्चंस हमने इस वीडियो में सॉल्व किए हैं वो आप लोगों को क्लियर हो। इनकेस कोई भी डाउट होता है तो पूछ सकते हो। एंड नेक्स्ट वीडियो में वी विल ट्राई कि हम ज़्यादा से ज़्यादा और क्वेश्चंस जो हैं वो कवर करें। And thank you.